अगर आपको राश्टपती से कोई भी सिकायत कोई भी कंपलेन करनी है तो आपको लेटर लिखने की या आपको राश्टपती से जाके मिलने की कोई जरूरत नहीं है आप घर बैठे अपने मोबाल फोन से लेप्टॉब से राश्ट पती से कोई भी सिकायत कोई भी कमपलेन कर सकते हैं राश्ट पती के पास भी पावर्स होती है जैसे कोई भी पर्षन को कोट फांसी की सजा दे देती है तो राष्ट पती को ये पावर होती है कि उसकी सजा को कम करवा सकता है और उसकी सजा को माप भी करवा सकता है Constitution Article 72 के तहट राष्ट पती को ये पावर होता है कि वो किसी भी person की सजा को माप करवा सकता है जिसको फांसिक सजा हो गई है सुग आज मैं हूं इंजिनियर राजा और मैं आज आपको डिटेल से बताने वाला हो कि किस तरीके से आप आल्लान राश्पती को कोई भी कमपलेन और कोई भी सिकायत कैसे करेंगे तो चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं शुट अपने मोबाल में या लेपटोप में कोई भी बरॉज़ दो आपको अपने मोबाल में या लेपटोप में कोई भी बरॉज़र में आपको एक URL टाइप इन करना होगा helpland.rb.nic.in तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये पोटल ओपन होके आ जाएगा इस पोटल को पुर्व राष्टपती प्रतिवा पाटिल ने 2009 में शुरू किया था इससे पहले राष्टपती को जो भी complaint भेजी जाती थी वो बाई पोस्ट ही भेजी जाती थी लेकिन अब आप इस पोटल से अब आप अपने मवाल फोन से लैप टॉप से राष्टपती से कोई भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं या राष्टपती को कोई भी complaint भी भेज़ सकते हैं यह विवसाइट काफी सिंपल है इसको आप इंगलीज और हिंदी दो तरीका से आप इसको ऊसाइट को यूज कर सकते हैं और इसमें स्रक सब्सक्राइब में आपको अपने Keeping करने के लिए लिए लग्याजbay Request करेंगे आपके सामने यह form आ जागा यह form को आप फिलफ करेंगे और समिट करेंगे तो यहां पे सब से पहले आपको अपना नाम डाल देना है यहां पर आपका जो पासवर्ड है वो कम से कम six character का होना चाहिए और पासवर्ड कैसा होना चाहिए जैसे मेरा नाम है इंजिनियर राजा त इसके बाद एक स्मॉल अक्षर इसके बाद कोई भी a special character इसका कोई नंबर होना चाहिए ठीक है इसके बाद पासवर्ड को आपको दोबारा से यहां कर देना है इसके बाद यहां से देख रहे हैं कि आपको जो एड्रेस है वो एड्रेस को आपको यहां पर टाइपिंग कर अब्सक्राइब कर देना है इसके बाद आपको यहां पर अपने एड्रेस कर लेना है इसके बाद यहां पर यहां पर टाइपिंग कर देना है यह जो आपको I e-mail ID है वह इमेल आईडि के लिए और जो इसमें डाल देना है तो यहां पर आपके एक लीटिडनी है अलेट के लिए जोभी आपलिकेशन का जोभी सटेस रएगा वह आपको इमेल Adi पे सहाद किया जाएगा इसको यहां नीचे अपना रिख्वेस्ट या तो यहां पर लाक्त उसको प्राइस भी कर सकते हैं तो कहीं पिकल रखे वह तो यहां कंपिकल को रिख定 यहां उसको दैतल चाहिए आप रहना है उसमीच नहीं हो पाएगा तो पिलिज भाई लोग आप लोग थ्यान देना अगर आप टाइपिंग कर रहे हो तो यह इस पेशल करेक्टर को पिलिज आप उसमें टाइपिंग में एट नहीं करना नहीं तो आपका यह जो है अप्लिकेशन वह समिट नहीं हो पाएगा तो इस बात को तो जरा आप लोग करना है और जहांवी रखे हुए हैं उस फायल को सिंपली से सलेक्ट करके यहां पर ऑपन कर देना है यहां उपन करते देखें यह आपका जो फैल है वह आवल्डेडी यहाँ पर आ चुका है अपका फायल के साथ यह देख रहे हैं कि मैक्सिमम फोर इमिश से ज्यादा नह नहीं है तो पाद चेक करने बाद सिंपली आपको यहाँ कर देना है जैसे समिट कीजिए गए तो आपका जो एक आपका प्रीटिन नंबर आ चुका है तो मैं बहुत कम टाइपिंग किया था तो इस तरी कर सब्सक्राइब प्रांव मैं यहां इसको प्राइप कर लेता हूं और मैं इसको तरी प्राम यहां से बात हो चुका है मैं यहां पर डाल देता भी यहां से प्रिस्टेंट करेंब कर दालके में सब्सक्राइब कर लेता हूं इसके बाद कभी अपने application का status चेक करने के लिए आपको इसी बसाइट पर आना है और यहां पर देख रहें कि बीव इस्टेटस आपको इस पर ओके कर देना है जैसे ओके कीजिए का आपके सामने कुछ इस तरीका सब्सक्राइब जो आपका पेज है ओपन होके आ जाएगा इसके बाद यहां पर जो यहां पर डाल डाल देना है जो भी पासवर्ड आपने चूच किया था वह पासवर्ड को दर कर लिया गया है और अभी यह एक्ञेशन के अंडण है मतलब कि पहले चेक किया जाएगा कि जबने रिक्वेस्ट कि है या आपने जो सिकायद की है वह data भी है या नहीं और यहां पर देखिए time दिया गया है कि आपके जो कम्पलेन है जो भी से कैस वह साथ दीन के अंद राष्ट पती से कर सकते हैं अगर आप हिंदी में यूज़ करना चाहते हैं तो इसको आप बहुत आसानी से देख सकते हो और इसको बहुत सवधानी और आसानी साफ इसको फिलब भी कर सकते हो इस पोटल से जो भी आप रिक्वेस्ट या कमपलेन करते है वह राष्ट पती के सक्याने में जाती है और वहां से इसको रिलिटेट डिपार्टमेंट में सेंड की जाती है इसलिए इस पूर्टोल पे आपको जो भी खुबलेन करें पूरी डीटेल में करनी चाहिए जितनी डीटेल में आपकी रोक्वेश्ट जो भी कंपलेन हैं जितनी जादी होगी उस पर एक्सल्get लिया जाने के चांसे जो है बहुत जादे हो जाते हैं और उस पे action भी बहुत जल्दी लिया जाता है इस पोटल से जो भी complaint या जो भी request है उसको action लिये जाने का maximum 7 days है 7 days में आपका जो भी action है उसका report आपको मिल जाता है हलाकि इसमें जो request है जो भी complaint जादे होने से इसमें कुछ जादा time भी लग सकता है आप जो भी complaint जो भी complaint करते है वह राष्ट पती के सचीवाले में जाती है और वहां से relative department पे send कर दे जाती है आप राष्ट पती से जो भी complaint जो कर रहे है वह detail में कीजिए detail में करने से यह होता है कि जो यह आपके approve होने की chance है वह जादे बढ़ जाती है तो आप जो भी complaint जो भी सिकायद कीजिए वह थोड़ा detail में कीजिए थोड़ा बढ़िया से कीजिए ताकि आपका जो complaint है वह approve हो जाए आपने जाना कि किस तरीका से हम राष्ट पती से online कोई भी complaint कोई भी सिकायद कर सकते है अगर आपके दिल में कोई question हो तो नीचे comment box में जाके comment करके पूछ सकते हैं